जुवारकाली हाइडराबाड़त तेलेंगाना सरकारे जीध हरने आमाँग परामोर्फ दिसीले केद हरने आमी आमार अनुस्तान्तों हाजु कोई सिले तेखेट हकले आमा कोई सिले जर सार्मिनारत एई प्रोग्रेम टु हबना लागे कारण ता जुम्मा नमाज हाशे सो आमी ताथ अनुस्तान्तों कोई सिले जै अनुस्तान्तों अनुस्तान तो आमी कोरी आशीलू तेटिया एजन पीएशो ठका तेलेंगाना जी सरकार आशे टीरेश जी पोलिटिकल पार्टी आशे तार काज्य करता एजन मान्सोले उठिया है और अल्मोस्ट जीरो डिस्टेंस अत मुँ खुद है अपनी तेलेंगानार मुखम अन्ती भ भाखन आरम्भे करा नहीं तो माई की कम की नकम एट अपनी केने के जानीबो तो इन देट 30 सेकेंड तार राइजे त अलट नामाई लोई जाए और तार पिसट आरख्ये त्याँ निद्धिस्ता दूर्ट लोई लोई जाए तेलेंगानार काली बहु हाजार लुकर उपस् प्रिकोटव आशिल अरो एक के बारे जिरो डिस्टेंस अलेके आही जुआतो कबात नहाए कबात बुजाई जेजी ब्यबस्ता आशिल हे ब्यबस्ता आशिल आशिले अमी ये तो यह अनूर्ट करीम जे अटिथी देवभवव आमी तेनेके मानु आमार राजनोयतिक पर्ख कामी विश्चाख नकोरिवा पारू बाट एबार जोदी आपुनी हभाखन पातिवा अनुमोटी दिये ते ती हाले खे खभाखन निरापट्टा जनीत ब्यबस्ता ग्रहन करातू हकलु एबाबे हमिसित आरू ए निरापट्टा हाधारन लुके भांगीलो बेलेक कथा जे तिया हाखोकियो राजनोइतिक डलर कर्मिये ए निरापट्टा ब्यबस्ता भांग करे खेटु अकनमान देखीबुलोई दिस्तिकोतु होई अमार जितो होई और मौई भाभु जे तेलेंगाना सरकारे एई दिखत निस्षय निर्दिस्त ब्यबस्ता ग्रहन कोरुँ न जे तो अधिया जिए मां गॉम पाई शिलो जी ने मौई जी तो जीधरने मौई थाकू जीधरने मौई नेसार खेटु ए मौई में तेन परिया शिलो अरो हाधान ते एतिया लेक्या कोटू भाई खुआ नाए एप्या भागवाने भाई भाई तो खुमाई दिया नाए I think that it is a little bit of premeditated when the person come to me he asks me why I have spoken against the chief minister of Telangana but by that time I have not started speaking only the organizer was speaking I was not speaking even a word so from that I can guess that it was a pre it was a pre plan and premeditated thing and only thing who has planned it this is the question somebody told me that he was arrested in a very mild section and which made him eligible for release in PR bond I think these are their this is their decision I don't want to comment but if this would have been happen in Assam and with the chief minister of Telangana probably Assam police would have take more stringent action I am holding a position I cannot be nervous or I cannot be angry or I cannot be frustrated so I mean you have to carry your office well I was there I am aware that I am chief minister of a state so I have to take that things along with me sometimes police do some time police do assess the security but I always ask my police give me such security which will be there with me even if I am not seeing so I should not this is my stand but what they do it is their job but fine I mean too much security takes away from people